हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे नर्सिंग चैनल पे। तो आज हम देखने वाले हैं instruments जो use होते हैं सर्जरी और सर्जरी में due in a gynaec as well as the obstetric and other surgeries में भी। सो फर्स्ट है एडनसन थंब फोर्सेप। ये कब यूज़ होता है? For holding and manipulating the delicate tissues. इसमें दो टाइप है, टूथ और non tooth. Second Allis tissue forceps. Allis tissue forceps are use for grasping organs and slippery और dense tissue during electrosurgery. Allis कब यूज़ होती है? ऑर्गन्स जो है उनको ग्रास्प करने के लिए और जो स्लीपरी ऑर्गन्स है उनको होल्ड करने के लिए, ठीक है। उसके बाद vulsellum. Vulsellum it is the it is used in gynecological operations to hold the tip of the cervix. ये कब यूज़ होता है? गायनेकोलॉजिकल ऑपरेशंस में सर्विक्स का टिप होल्ड करने के लिए। और इसका जो स्ट्रक्चर है वल्सेलम का, ये एलिस के जैसा ही है, सिर्फ वल्सेलम लॉन्ग है एज कंपेयर टू एलिस, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है आर्टरी फोर्सेप्स। आर्टरी फोर्सेप का यूज़ कब है? Use for grasping, compression and holding the end of the artery during ligation. इसके नाम से ही इसका यूज़ हम याद कर सकते हैं। जैसे आर्टरी फोर्सेप है तो कब यूज़ होता है, इसका यूज़ क्या है? आर्टरी को ग्रास्प करने के लिए, कंप्रेस करने के लिए और होल्ड करने के लिए, ठीक है। उसके बाद है right angle artery forceps. Right angle artery forceps का यूज़ क्या है? To isolate, encircle and ligate the vessel और duct, specially those present in depth. इसको राइट एंगल इसलिए बनाया है कि इसका यूज़ डेप्थ में रहने वाली वेसल्स या डक्ट को होल्ड करने के लिए होता है, तो ये इजीली अंदर जाके डेप्थ में जाके उनको होल्ड कर सकती है, ठीक है। उसके बाद है कोचर्स फोर्सेप। तो कोचर्स फोर्सेप के use to hold securely to hold securely superior thyroid pedicle vessels, hold retracting cut ends of the vessels in tough fibrous tissue, hold ribs during the rib resection, to cause artificial rupture of gestational membrane.
ये है कोचर फोर्सेप। तो कहाँ कहाँ यूज़ होता है इसका? थायराइड पेडिकल वेसल को होल्ड करने के लिए। उसके बाद जो वेसल्स है टफ फाइब्रस टिश्यू में, उनको होल्ड करने के लिए, जो कट्स है एंड में उनको होल्ड करने के लिए। उसके बाद रिब रिसेक्शन जब होता है तब रिब्स को होल्ड करने के लिए यूज़ होती है ये फोर्सेप। उसके बाद आर्टिफिशियल रप्चर ऑफ मेम्ब्रेन जब करते हैं इन प्रेग्नेंट मदर, तब यूज़ होती है कोचर फोर्सेप। Then next है हमारी बैबकॉक फोर्सेप। तो ये देखिए, ये ऐसी होती है बैबकॉक फोर्सेप। इसका क्या यूज़ है? Use to grasp the delicate tissue in laser procedure. They are frequently use with intestinal and laparotomy procedure. कब यूज़ होती है ये? डेलिकेटेड टिश्यू को ग्रास्प करने के लिए, और ये लेज़र प्रोसीजर्स में यूज़ होती है। और कब? और इंटेस्टाइनल एंड लैप्रोटॉमी प्रोसीजर में हम बैबकॉक फोर्सेप यूज़ करते हैं। Bard Parker handle intend to be used with the BP safety blades for tissue separation and the other procedure that required a sharp surgical blade to puncture. ये बार्ड पार्कर हैंडल कब यूज़ होता है? जब हमको कोई सर्जिकल प्रोसीजर करनी रहती है या शार्प सर्जिकल ब्लेड का यूज़ करना होता है तब। तो अब इसका यूज़ क्या है? तो इसका नाम देखिए, बार्ड पार्कर हैंडल। हैंडल है मीन्स इसका यूज़ कुछ हैंडल करने के लिए होता होगा। तो क्या हैंडल करते हैं इसके हेल्प से हम? ब्लेड्स जो होती है, जो कट करने के लिए यूज़ होती है वो ड्यूरिंग सर्जरी। तो कहाँ ये जो टिप है यहाँ हम ब्लेड्स फिक्स करते हैं। आप जब भी O.T. में जाते हैं तो ये इंस्ट्रूमेंट आपको दिखेगा, तो वहाँ अच्छे से देख सकते हैं कि इसमें ब्लेड फिक्स कैसे करते हैं, ठीक है। Then cautery, तो कॉटरी भी ये सर O.T. में ही दिखने, देखने को मिलेगी। कॉटरी क्या है? एक इलेक्ट्रिक इंस्ट्रूमेंट है और इसका यूज़ देखेंगे, removal of unsightly warts and to burn और coagulated the specific area of tissue. Cautery का यूज़ कैसे करते हैं? जो, अ, रिमूव अनसलाइटली वार्ड्स है उनको रिमूव करने के लिए यूज़ करते हैं, और जो टिश्यूज़ है उनको बर्न करने के लिए। ड्यूरिंग सर्जरी कुछ टिश्यूज़ होते हैं उनको बर्न करना होता है जो अंदर रहते हैं बॉडी में अंदर, उनको बर्न करने के लिए यूज़ होता है कॉटरी। और इसमें कैसा है कि हम इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होती पेशेंट को, जस्ट सर्जरी के ड्यूरिंग सर्जरी हम उनको कट नहीं कर सकते कुछ टिश्यूज़ को। अगर हम कट करते हैं तो ब्लीडिंग हो जाएगी और पेशेंट के लिए रिस्की हो सकता है। इसके लिए कॉटरी का यूज़ करके हम उस, उसको बर्न कर देते हैं तो ब्लीडिंग भी नहीं होती और हमारा काम भी इजी हो जाता है। ये देखिए, ये जो टिप है इसकी हेल्प से हम कट करते हैं और ये बटन्स है जिसकी हेल्प से हम ऑन ऑफ करते हैं कॉटरी को, और प्लग अटैच रहता है directly to the switch board, ठीक है। नेक्स्ट हम देखेंगे चिटल फोर्सेप। चिटल फोर्सेप क्या है? Use to remove the sterile instruments from boiled and formalin cabinet. The forceps are placed in a container of methylate spirit when not in use. Cheatle forceps आया मतलब क्या याद रखना? फर्स्टली ये जो स्टराइल instruments है उनको निकालने के लिए यूज़ होती है और इसको रखते कहाँ है? मिथिलेटेड स्पिरिट में, ठीक है, बस। उसके बाद है Deaver's retractor, use to hold back and abdominal wall during abdominal and thoracic procedure. ये कब यूज़ होता है? जब एब्डोमेन और थोरेसिक की प्रोसीजर चल रही है, मीन्स कोई सर्जरी चल रही है, तब उनको एब्डोमेन को होल्ड, एब्डोमेन के वॉल को होल्ड करने के लिए इसका यूज़ होता है। तो इसको यूज़ कैसे करेंगे हम? ये जो पार्ट है ये एब्डोमेन वॉल को होल्ड करके रखेगा, ये वाला बॉडी के अंदर, और ये वाला जो पार्ट है पीछे का वो हम अपने हाथ से होल्ड करके रखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है Doyen's towel clip. It is use to fix draping towels, use for fixing diathermy cables, suction tube etc. ये कब यूज़ होता है? इसके हेल्प से हम क्या करते हैं, जो ड्रैपिंग शीट होती है जिस जो पेशेंट के ऊपर हम डालते हैं उसको फिक्स करके रखता है ये ड्यूरिंग सर्जरी। इसकी वजह से वो ड्रैपिंग शीट है एक ही जगह फिक्स रहती है, इधर उधर हिलती नहीं, और हमको सर्जरी में हमारी असेप्टिक टेक्निक इजीली फॉलो करने के लिए हेल्प होता है। उसके बाद जो डायथर्मी रहता है, डायथर्मी केबल्स रहते हैं, सक्शन ट्यूब रहते हैं ड्यूरिंग सर्जरी जो यूज़ करते हैं, उनको भी फिक्स करके रखने के लिए हम डोएंस टॉवेल क्लिप यूज़ करते हैं।
Then next है डोएंस रिट्रैक्टर। अब डोएंस रिट्रैक्टर क्यों यूज़ होता है? ड्यूरिंग पेल्विक सर्जरी हम इसका यूज़ करते हैं होल्ड करने के लिए। उसके बाद कैट पाव और Volkmann's retractor, retraction of skin and the tough fascia. इसका यूज़ कब होता है? स्किन और टफ फैशिया जो है उनको रिट्रैक्ट करने के लिए। Then next है लैगिनबैक रिट्रैक्टर। ये कब यूज़ होता है? In operation involving a lot of dissection in superficial muscle pain which requires retraction. Example hernioplasty and thyroidectomy, thyroidectomy. तो ये कब यूज़ होता है? ऑपरेशन में जिसमें हम सुपरफिशियल मसल्स का यूज़ करने वाले हैं, उनको रिट्रैक्शन की ज़रूरत होती है, तब हम लेगनबैक रिट्रैक्टर यूज़ करते हैं। ठीक है। नेक्स्ट है मायोज टॉवेल क्लिप। ये क्यों यूज़ होती है? टॉवेल क्लिप है मतलब ड्रेप जो ये कब यूज़ होगी? फिक्स करने के लिए, ड्रेप्स हो या फिर शीट हो, in a manner to expose the operative field only. ये कब यूज़ होगी? जो हमने शीट डाली है वो ऐसे इस तरह से फिक्स करने के लिए यूज़ होगी जिससे हम, हमें जो ऑपरेटिव एरिया है वो ओपन, इजीली ओपन रहे, एक्सपोज रहे और अदर एरिया कवर रहे। ऐसे समय पे जब हमें फिक्स करना है ड्रेप्स को तब हम मायोज टॉवेल क्लिप यूज़ करेंगे। Also use to fix the tubings and the cautery wire to drapes in a way that they don't fall. ये जो है वो कॉटरी वायर्स को भी फिक्स करने के लिए यूज़ होती है जिससे कि वो गिरे ना और हमारे इन्फेक्टेड ना हो। ठीक है। उसके बाद है Morris double ended retractor. It is used to retract the strong structures like abdomen wall, muscles and it gives the wider space to work. ये कब यूज़ होता है? जब मैं, जब हमें वाइडर स्पेस पे वर्क करना है, एब्डोमिनल सर्जरी करनी है, तब ये एब्डोमिनल वॉल के मसल्स को रिट्रैक्ट करके रखता है। Then next है मॉस्क्यूटो आर्टरी फोर्सेप। इसका टिप देखिए, मॉस्क्यूटे, मॉस्क्यूटो के माउथ जैसा एकदम थीन है। सी।
Then as a hemostat holding cut edge edges to open up abscess, hold free ends of the suture, hold cut end of the sutures, breaking the loculi etc. इसका यूज़ क्या है? ये कट एंड्स जो है, एजेस जो है, उनको होल्ड करने के लिए यूज़ होती है। उसके बाद ओपन एब्सेस है, उनको यूज़ करने के लिए हेल्प होता है। उसके बाद सूचर्स जो है उनको कट करने के लिए, उनका जो कट है, कट एंड है, उसको होल्ड करने के लिए यूज़ होता है। क्या? Mosquito artery forceps. Then next है नीडल होल्डर। नीडल होल्डर कब यूज़ होती है? ये यूज़ होती है ड्यूरिंग सूचरिंग। जो नीडल रहती है सूचरिंग नीडल, उसको यूज़ कर होल्ड करने के लिए हम नीडल होल्डर यूज़ करते हैं। Then next है स्काल्पेल ब्लेड्स। इनका यूज़ होता है फॉर इंसीजन। ये डिफ डिफरेंट डिफरेंट मसल के अकॉर्डिंग हम इनको यूज़ करते हैं, तो इनके डिफरेंट डिफरेंट नंबर है। जिस प्रकार का हमको इंसीजन देना है उस प्रकार का हम ब्लेड यूज़ करते हैं, ठीक है। और इसको हम बीपी हैंडल में फिक्स करते हैं। Then next है सीजर्स। तो यहाँ बहुत सारी सीजर्स है। फर्स्ट है Lister bandage scissor, next scissors sharp edge, Mayo scissor straight, Mayo scissor curved, उसके बाद Metzenbaum scissor straight, Metzenbaum scissors curved, उसके बाद स्पेंडर स्पेंसर सीजर स्टिच। तो ये सब सीजर्स कब यूज़ होती है? Are use for sharp as well as blunt dissection and also use for cutting various tubings, surgical dressings, gauze and suture etc. Scissors आया मतलब क्या याद रखना कि हमको कट करने के लिए यूज़ होती है। तो इसके हेल्प से हम क्या क्या कट कर सकते हैं? ट्यूबिंग्स कट कर सकते हैं, सर्जिकल जो ड्रेसिंग्स रहते हैं वो कट कर सकते हैं, उसके बाद गॉज और जो sutures removing time sutures cut कर सकते हैं। तो उस सब के लिए हमको ये वाली सीजर्स ही यूज़फुल रहेगी, ठीक है। Thank you.